InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इन खबर डॉट कॉम के लिए और बात करेंगे कि 18 अप्रैल को जो मतदान होना है उसमें पश्चिमी उत्तर प्रदेश की वो आठ सीटें भी है जिस पर 2014 के चुनाव में bjp ने एक तरफा कब्जा कर लिया था। तो जो आठ लोकसभा की सीटें हैं उनमें से चार सीटें ऐसी रही जिनमें कि bjp ने जो विपक्ष का वोट है, वोट परसेंटेज है, उनसे ज़्यादा वोट लिया था, जबकि चार सीटें ऐसी थीं जिनको जोड़ दिया जाए तो विपक्ष bjp पे भारी पड़ रहा था। इस बार सपा और बसपा चूँकि साथ में आ गई है, इसलिए इस बात का आकलन बहुत ज़रूरी है कि bjp को कहाँ इस गठबंधन से नुकसान हो सकता है। और इस दूसरे चरण के चुनाव में जो प्रमुख नेता हैं उसमें यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष राज बब्बर हैं, जो कि Fatehpur Sikri से चुनाव लड़ रहे हैं। Mathura से bjp के कैंडिडेट हेमा मालिनी हैं, जो कि दोबारा वहां से चुनाव लड़ रही हैं। और जो जेडीएस से स्विच ओवर करके बीएसपी में आए हैं दानिश अली और Amroha से चुनाव लड़ रहे हैं। इसके अलावा और भी कई सारे नेता हैं, लेकिन ये तीन प्रमुख नेता हैं जिनकी प्रतिष्ठा दांव पे लगी हुई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Bulandshahar lok Sabha seat की। तो Bulandshahar में पिछली बार जो क्या हुआ था कि जो bjp का vote share था वो 59.84% था, और जबकि जो गठबंधन था उसका वोट था, मतलब सबका जोड़ दिया जाए विपक्ष का, वो 30.80 था। तो Bulandshahar से इस बार जो चुनाव मैदान में हैं वो हैं bjp के तरफ से पुराने सांसद भोला सिंह हैं, और कांग्रेस ने बंसी सिंह को उतारा है, ये पूर्व विधायक हैं, और गठबंधन यानी कि एसपी और बीएसपी ने योगेश वर्मा को उतारा है। ठीक इसी तरह से यदि Agra की बात की जाए तो Agra में bjp ने लिया था vote share 2014 के चुनाव में 54.53% और जो और दल थे कांग्रेस समेत sp बीएसपी उनको मिला था 42.53%। ये अलग चुनाव लड़े थे लेकिन इनका वोट परसेंट ज्वाइन करके बता रहे हैं। आ, तो Agra में इस बार जो bjp ने आ, अपना कैंडिडेट बदल दिया है और एसपी सिंह बघेल को चुनाव मैदान में उतारा है। योगी सरकार में वो मंत्री हैं, इनकी भी प्रतिष्ठा दांव पे है। और गठबंधन ने मनोज सोनी को उतारा है, जबकि कांग्रेस ने पूर्व आईआरएस अधिकारी प्रीता हरित को उतारा है। ठीक इसी तरह से Hathras में जो है bjp को पिछली बार 51.87% वोट मिला था और जो है तीन तीनों दलों को जो है 38.01% मिला था। Hathras में इस बार जो आ, आ, जो आजमाइश है उसमें जो है bjp ने जो है अपना कैंडिडेट जो है कर दिया है, राजवीर सिंह दिलेर को बदल दिया है, दिवाकर की जगह उनको ले आई है। और कांग्रेस ने उतारा है त्रिलोकी राम दिवाकर को और sp बीएसपी ने उतारा है अपने बड़े नेता रामजी लाल सुमन को। ठीक इसी तरह से यदि Mathura की बात करें तो हेमा मालिनी वहाँ से चुनाव जीती थी 51.29% वोट लेकर के, और इन तीनों दलों का जो vote share था वो बहुत ही कम था। आ, उसमें आरएलडी जयंत चौधरी हारे थे, वो nineteen पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट था। और इस बार Mathura में जो चुनाव हो रहा है वो हेमा मालिनी तो है ही bjp की तरफ से, दूसरी तरफ गठबंधन ने कुंवर नरेंद्र सिंह को उतार दिया है, ये राजपूत समुदाय से हैं, और कांग्रेस ने ब्राह्मण समुदाय से महेश पाठक को उतार दिया है। तो इस बार वहाँ का मुकाबला काफ़ी दिलचस्प हो रहा है। तो ये तो चार सीटें वो है जिनमें कि bjp यदि विपक्ष के वोटों को जोड़ दिया जाए तो भी भारी पड़ रही थी, लेकिन चार सीटें ऐसी हैं जहाँ पे कि bjp का वोट शेयर विपक्ष से कम था, इसके बावजूद चुनाव जीती थी। वो है, सबसे पहले यदि हम Nagina की बात करें तो Nagina में bjp का वोट शेयर 39 परसेंट था, जबकि sp BSP के वोट को परसेंटेज को जोड़ देते हैं तो ये जो है लगभग जो है बैठता है छप्पन परसेंट के आसपास, और कांग्रेस का भी इसमें जोड़ते हैं तो और भी ज़्यादा हो जाता है। और इस बार Nagina से जो चुनाव लड़ रहे हैं वो bjp के यशवंत सिंह जो कि एग्जिस्टिंग सांसद हैं, कांग्रेस ने ओमवती को उतारा है, जबकि गठबंधन ने गिरीश चंद्र को चुनाव मैदान में उतारा है। Amroha की बात करें तो Amroha में जो है bjp का वोट शेयर था 48.26 परसेंट और गठबंधन के दलों का जो ये जो दल हैं वो जो उनका वोट शेयर था, बेशक वो अलग अलग लड़े हों, 48.69 परसेंट। तो इस तरह से ये विपक्ष का वोट परसेंट ज़्यादा था, इसके बावजूद bjp जीतने में काम कामयाब रही थी। इसी तरह से यदि Aligarh सीट पर की बात करें तो Aligarh सीट पे bjp को forty eight point three percent three four percent vote मिले थे और जो गठबंधन विपक्ष का था वो forty eight point five percent था। और अब की बार Aligarh से जो जोर आजमाइश हो रही है वो हो रही है सतीश कुमार गौतम bjp के मौजूदा सांसद है, कांग्रेस ने विजेंद्र सिंह अपने अनुभवी नेता को उतारा है और गठबंधन ने अजीत बलियान को चुनाव मैदान में उतारा है। ठीक, अब यदि और आगे बढ़ें और और देखें कि तो Fatehpur Sikri की बात करेंगे तो Fatehpur Sikri में bjp ने अपना टिकट जो है चौधरी बाबूलाल का काट करके और वहाँ से जो चुनाव मैदान में उसने उतारा है वो उतारा है राजकुमार चाहर को। पिछले चुनाव की यदि बात कर लें यानी 2014 की, तो bjp के 44.06 परसेंट वोट मिले थे और गठबंधन को 48.22 परसेंट, यानी उनसे ज़्यादा था। तो गठबंधन ने अब की बार उतारा है, वहाँ से डिबाई के पूर्व विधायक रहे श्री भगवान शर्मा और गुड्डू पंडित को, और कांग्रेस से खुद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये कुछ वहाँ का गणित है। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। लेकिन पिछली बार क्या यदि आकलन करेंगे तो चार सीटों पे bjp का वोट शेयर ज़्यादा था, चार सीटों पे मामूली कम था, इसके बावजूद bjp आठों सीट निकालने में कामयाब हो गई थी। इस बार देखना है कि क्या होता है, क्योंकि राजनीति में हमेशा दो और दो चार नहीं होता, लेकिन हमेशा दो और दो बाईस की भी गुंजाइश नहीं रहती है। तो जो भी अपडेट होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट जरूर करें। Thank you.